हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज इंटरनेशनल मार्केटिंग के इस लेक्चर में हम बात करेंगे international product life cycle curves की। पिछली बार जब इसके बारे में हमने बात की थी तो हमने प्रोडक्ट लाइफ साइकिल यानी पीएलसी की अलग-अलग अवस्थाएँ यानी इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी और डिक्लाइन स्टेजेस, चार स्टेजेस आपको बताई थी। अब हम बात करते हैं international product life cycle curves, ये कैसे कैसे बनते हैं। देखिए, तीन तरह के देश हम देख सकते हैं। एक डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, एक अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और एक डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। अलग-अलग देशों में जो टेक्निकल डेवलपमेंट है वो अलग-अलग लेवल का होता है। जो विकसित देश हैं उनमें अनुसंधान और विकास प्रयास अल्प विकसित देशों की तुलना में कम होते हैं, ये स्वाभाविक है। इसलिए जो नए प्रोडक्ट होते हैं वो विकसित देशों में पहले प्रवेश कर, कर जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जीवन चक्र की रेखाएँ यानी product life cycle curves in international market ये दर्शाती हैं कि इनोवेटिव प्रोडक्ट्स की खोज बहुत अधिक विकसित देशों में की जाती है। अगर प्रारंभ की बात की जाए तो ये जो बहुत ज़्यादा विकसित देश होते हैं ये अपना जो एक्सेस प्रोडक्शन है उसको अन्य देश में ये एक्सपोर्ट कर देते हैं और फिर बाद में ये प्रोडक्ट अल्प विकसित देशों में भी निर्यात किए जाते हैं। धीरे-धीरे कुछ समय के बाद अन्य जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, अति विकसित देशों से ये क्या करते हैं, जो बहुत हाईली डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनके ये उत्पाद की नकल करके उत्पाद बनाना शुरू कर देते हैं। अब ये अन्य विकसित देश स्वयं इन प्रोडक्ट्स को बनाकर बहुत अधिक जो विकसित देश हैं उनको अल्प विकसित यानी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ को इनका निर्यात करने लगते हैं। तो ये प्रोसेस है कि बड़ी मछली और छोटी मछली का जो उदाहरण जिस तरह से दिया जाता है ये उसी तरह से है। इस तरह से अन्य विकसित देश जो पहले इनोवेटिव प्रोडक्ट्स को आ, बहुत अधिक विकसित देशों से आयात करते थे, वे अब क्या करेंगे, वे इन्हीं प्रोडक्ट्स को स्वयं बना करके इन्हें बहुत अधिक या अति विकसित देशों को निर्यात करते हैं। इस दशा में क्या होगा, अल्प विकसित या अति विकसित देश इन उत्पादों के आयातक बन जाएँगे। आयातक यानी वो इंपोर्ट करेंगे। कुछ समय के बाद अल्प विकसित देश इन प्रोडक्ट्स को बनाने लगते हैं।
इसलिए क्या होता है, जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या यानी अल्प विकसित देश हैं, उनमें जनसंख्या अधिक होगी और जनसंख्या अधिक होने के कारण क्या होगा, उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट और आपकी लेबर कॉस्ट कम हो जाती है। और लेबर कॉस्ट जब कम हो जाती है तो अल्प विकसित देश क्या करते हैं, अति विकसित देशों और विकसित देशों की तुलना में उत्पादन कम लागत में वो बना पाते हैं। अब इससे होगा क्या, इससे होता यह है क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वे प्रोडक्शन कॉस्ट उनकी ज़्यादा होगी। इस दशा में जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो इन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए प्रोडक्शन का सेंटर बन जाएँगे और इससे फ़र्क क्या पड़ेगा, इससे अंतर ये आएगा कि ये देश डेवलप्ड कंट्रीज़ को ये उत्पाद अब निर्यात करने लगते हैं। इस अवस्था में क्या होगा, रिवर्स इंपोर्ट स्टेज ये आ जाएगी, विपरीत आयात अवस्था इसको कहते हैं। तो ये पूरी स्थिति है, यानी शुरू में डेवलप्ड कंट्रीज़ ने इनोवेटिव प्रोडक्ट्स बनाए और उनको अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज़ को बेचा, और जब वो मार्केट में आ गए उसके बाद पूरी तरह से उन्होंने उनका फ़ायदा उठाया, उन्होंने ये भेजा, इसको एक्सपोर्ट किया। लेकिन बाद में जब ये थोड़े से पुराने पड़ गए तो ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में इनका निर्माण होना शुरू हो गया, इनकी नकल होनी शुरू हो गई। और अब क्योंकि इनकी प्रोडक्शन कॉस्ट उनकी जनसंख्या ज़्यादा होने की वजह से, जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या आपके आ, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा है, तो वहाँ पे अब मैं अगर एग्जांपल आपको दूँ कि मान लीजिए कोई प्रोडक्ट पहले चीन ने बनाया है या जापान ने बनाया है या अमेरिका ने बनाया है, और वो प्रोडक्ट जब बना उसकी नकल इंडिया में हुई, तो इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है और यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है। पॉपुलेशन ज़्यादा होने से यहाँ जो लेबर कॉस्ट है वो हमारी कम पड़ती है। हमने जो प्रोडक्ट बनाया वो सस्ता बनाया, प्रोडक्शन कॉस्ट हमारी उसकी कम आई। तो शुरू में जो चीज़ हम पहले मंगाते थे बाहर से, आयात करते थे, अब क्या करेंगे, उस चीज़ का हम निर्यात करना शुरू कर देंगे। तो ऐसी जो अवस्था है उसे हम कहते हैं रिवर्स इंपोर्ट स्टेज। क्योंकि इस अवस्था में जो अतिविकसित देश हैं वो इनोवेटिव प्रोडक्ट्स के आयातक बन जाते हैं, यानी वो खुद क्या करते हैं, उनको वो इंपोर्ट करते हैं, जबकि अल्प विकसित यानी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज इन उत्पादों के एक्सपोर्टर बन जाते हैं, यानी निर्यातक। ये अवस्था बहुत लंबे समय तक चलती है। तो अंतर्राष्ट्रीय उत्पाद जीवन चक्र रेखाओं में ये अलग-अलग रूप में हम देख सकते देख सकते हैं। तो INTERNATIONAL PRODUCT LIFE CYCLE के जो कर्व्स हैं ये स्पष्ट रूप से हमें दिखा रहे हैं। तीन कंडीशंस हम देख सकते हैं इसमें, जिसमें इनोवेटिव जो प्रोडक्ट्स हैं वो initiated by the countries which are highly developed countries. ये जो पहला कर्व है। दूसरा कर्व है अदर एडवांस्ड कंट्रीज, ये रिलेटिवली कम डेवलप्ड हैं। और उसके बाद अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ का ये तीसरा ग्राफ है, यानी जहाँ पे एक डेवलप्ड कंट्री जो हाईली डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनका ग्राफ डिक्लाइन पे जा रहा है, उसके बीच से दूसरा कर्व अदर एडवांस कंट्रीज़ का शुरू हो रहा है। और इसी तरीके से जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो देखिए वो कहाँ से ये एडवांटेज लेना शुरू कर देते हैं और कहाँ पे जा कर के उसका कर्व ऊपर आ जाता है और एक किस्म से अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ फिर बाद में जा कर के इसके निर्यातक या एक्सपोर्टर भी बन जाते हैं इन प्रोडक्ट्स के। इस बारे में एक महत्वपूर्ण थ्योरी है product life cycle theory in international marketing. इसके बारे में जो उत्पाद जीवन चक्र सिद्धांत है इसका प्रतिपादन सन 1966 में रेमंड बर्नर ने किया। ये सिद्धांत इस मान्यता पर आधारित है कि अलग-अलग देशों में जो टेक्निकल डेवलपमेंट है उसमें अंतर होता है, जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी होता है, क्योंकि टेक्निकल डेवलपमेंट अलग होने के कारण ही अलग-अलग इनोवेटिव प्रोडक्ट्स बनेंगे और वो आधार बनेंगे किसका, इंटरनेशनल ट्रेड का। तो डेवलप्ड कंट्रीज़ में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है उस पर इनोवेटिव एक्सपेंसेस किए जाएंगे, जिससे इनोवेटिव प्रोडक्ट्स बनेंगे। इससे विकसित देशों में अनुसंधान प्रयासों से जो नई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उनका डेवलपमेंट होता है। इस इनोवेटिव टेक्नोलॉजी के आधार पर क्या होगा, इनोवेटिव प्रोडक्ट्स बनेंगे, नए नए तरह के प्रोडक्ट बनेंगे। इस तरीके से क्या होगा, जो इनोवेटिव प्रोडक्ट्स का जो विकास विकसित देशों में जो ज़्यादा होता है प्रारंभ में, तो विकसित देशों में प्रारंभ में जब ये इनोवेटिव प्रोडक्ट्स आते हैं तो एक किस्म से मोनोपोली की स्थिति में आ जाते हैं, यानी एक अधिकारी होते हैं वो और खूब लाभ अर्जित करते हैं ये डेवलप्ड कंट्रीज़। लेकिन ये देश उस जो नवाचारी प्रोडक्ट या जिसे कहेंगे इनोवेटिव प्रोडक्ट है उसको अन्य देशों को निर्यात करके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का लाभ कमाते हैं। लेकिन कुछ समय के बाद वो जो रिवर्स इंपोर्ट कंडीशन जो लागू होगी, कुछ समय के बाद क्या होगा, ये इनोवेटिव प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट बन जाएंगे। अब इनका निर्माण तुलनात्मक रूप से कम कुशल व्यक्ति भी कर पाएंगे, क्योंकि इन्हें स्टैंडर्डाइज कर दिया गया है, इनकी टेक्नोलॉजी अब दूसरे देशों को भी पता लग गई है। इसलिए जो उत्पादन की लागत में अन्य जो तुलनात्मक रूप से जो घटक होते हैं, जो तत्व होते हैं, उनकी लागत कम होती चली जाती है। इसलिए इंटरनेशनल ट्रेड में क्या होगा कि तुलनात्मक लाभ प्रारंभ में तो विकसित देशों को मिलेंगे, लेकिन बाद में डेवलपिंग कंट्रीज़ को और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ को भी उसके लाभ मिलने आरंभ हो जाते हैं। विकसित देश क्या करेंगे, प्रारंभ में लाभ कमाएँगे और बाद में धीरे धीरे ये दूसरे जो देश हैं वो भी लाभ कमाना शुरू कर देंगे। तो इस तरह से ये जो सिद्धांत है इसे उत्पाद जीवन चक्र के पाँच अवस्थाओं में इसे विभाजित किया गया है, यानी फाइव स्टेजेस हैं इसमें इंटरनेशनल थ्योरी ऑफ मार्केटिंग में। और इन अवस्थाओं का जो रूप है वो इस तरह से है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन स्टेज, इंट्रोडक्शन यानी पहली अवस्था है ये। इसमें देखिए ये जो ग्राफ भी है आप देख रहे हैं, इस ग्राफ में जो इंट्रोडक्शन स्टेज है ये दिखा रही है कि इसमें इस अवस्था में जो इनोवेटिव यूनिट है, यानी वो यूनिट जिसने इस इनोवेटिव टेक्नोलॉजी को आधार मानकर एक नया उत्पाद विकसित किया, उस केस में उत्पादन के संबंध में एक एकाधिकार है। और ये यूनिट क्या करेगी, प्राय ये टेक्निकल रूप से विकसित देश में होगी, और क्योंकि विकसित देश में रिसर्च और डेवलपमेंट और इनोवेशन पे खर्चा बहुत होता है, उसका बढ़ावा होता है, तो प्रारंभिक अवस्था में आ, क्या होगा कि ये आवश्यकता होती है कि प्रारंभ में कम विकसित देशों में इस प्रकार की सुविधा उपलब्ध नहीं होगी या ये प्रोडक्ट भी वहाँ पे नहीं मिलेगा और ये सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज़ में ही घूम के रह जाएगा। जैसे मान लीजिए एप्पल का नई नया फ़ोन आता है तो वो शुरू में इंडिया में लॉन्च नहीं होता, वो यूएस में लॉन्च होता है क्योंकि वो टेक्नोलॉजी वहाँ की है। लेकिन धीरे धीरे वो चीज़ें यहाँ तक पहुँचनी शुरू हो जाती है, यहाँ भी उसकी इकाइयाँ लग जाती हैं, यहाँ जो उच्च वर्ग के लोग हैं, उच्च आय वर्ग के लोग हैं, वो उसे ख़रीदते हैं। लेकिन ये स्टेजेस बदलती हैं। दूसरी अवस्था क्या होती है, ग्रोथ की स्टेज में। इसमें देखिए दूसरे स्टेज में क्या होगा कि समय की अवधि में उत्पाद की जो वृद्धि है ये उस अवस्था को प्रकट करेगी। इस अवस्था में क्या होगा कि मूल विकसित देश जो इनोवेटिव प्रोडक्ट है, नया प्रोडक्ट है, उसे विदेशों में बाज़ार ढूँढने का मौका मिलेगा, नया बाज़ार उसे चाहिए अलग-अलग देशों में। तो क्या करेंगे इस अवस्था में, क्या करेंगे, जो इनोवेटिव या नया प्रोडक्ट है उसे अन्य देशों में निर्यात किया जाएगा। अन्य विकसित देश उच्च आय वर्ग वाले जो उपभोक्ता हैं वो पर्याप्त संख्या में उसे मिलेंगे और ऊँची कीमत देने को तैयार हो जाएँगे। जैसे मैंने एप्पल के फ़ोन की आपके सामने बात की, उसका जिक्र किया। जब नया वो फ़ोन लॉन्च होता है तो जैसे यूएस में, अमेरिका में हुआ, और बाद में उसके वर्जन अलग-अलग देशों में आते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि उत्पाद की निर्माणी क्रियाओं में आ, मूल विकसित देश में केंद्रित रखा जाएगा इसे, लेकिन व्यापार रूट जो ट्रेड रूट है वो अपनाकर अन्य देशों में भी उसका निर्यात करना शुरू हो जाएगा। ये उसकी दूसरी स्थिति है, दूसरी अवस्था है, दूसरी स्टेज है। इसकी थर्ड स्टेज पे चलते हैं। थर्ड स्टेज होगी मैच्योरिटी की स्टेज।
इसमें क्या होगा, ये परिपक्वता की मैच्योरिटी की दशा को दिखाता है। ये प्रोडक्ट अब जो स्टैंडर्डाइज्ड प्रोजेक्ट प्रोडक्ट बन जाएगा। विश्व में इसकी मांग बढ़ जाने से इसका उत्पादन बड़े बड़े बहुत ही बड़े लेवल पे, बड़े पैमाने पर इसके उत्पादन की मंजूरी मिल जाएगी और इसे करना शुरू कर देंगे। निर्यात रूट जो होगा आपका, जो ट्रेड रूट है, उसके द्वारा उत्पाद को विश्व भर में बेचने के स्थान पर निवेश रूट अपनाकर, यानी इन्वेस्टमेंट रूट, उसे अपना लिया जाएगा और उत्पादन क्रियाओं में अन्य अन्य देशों में हस्तांतरित करके उचित लाभ कमाना शुरू कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा, जो इनोवेटिव प्रोडक्ट है उसको बनाने का लाइसेंस अन्य देशों की उप इकाइयों को भी दे दिया जाता है। तो लाइसेंस मिल गया, अब वो प्रोडक्शन उन देशों में भी अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज को भी मिल जाएगा, समझे। इसके अलावा क्या होगा कि कुछ विदेशी जो उत्पादक हैं इस नवाचारी या इनोवेटिव प्रोडक्ट को या नए प्रोडक्ट को, साधारण भाषा में कहूँ, उसकी नकल करके वो स्वयं बनाना शुरू कर देंगे। और वो जो विकसित देश हैं उन्होंने जो लाभ कमाया था, अब ये ये छोटे देश या विकासशील देश वो भी इसे बनाना शुरू कर देंगे, लाभ कमाना शुरू कर देंगे, क्योंकि विकासशील देशों की जनसंख्या अधिक होने से श्रम लागत, जैसे मैंने बताया, कम होगी और मांग भी इनकी बढ़ेगी। तो जो नवाचारी मूल देश यानी जिसने प्रोडक्ट सबसे पहले बनाया था, वो विकासशील देशों के प्रवेश हेतु निवेश रूट अपनाने से, यानी निवेश जिनके माध्यम से किया जाता है, नवाचारी मूल देश के निर्यात कम होने लग जाएंगे। यानी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उन्होंने सस्ता जो प्रोडक्ट बनाया है तो उनसे ख़रीदना लोग शुरू कर देंगे, क्योंकि डेवलपिंग कंट्री की जो कॉस्ट है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, वो क्या आ जाएगी अब इस अवस्था में ज़्यादा होनी शुरू हो जाएगी। अब ये फोर्थ स्टेज आएगी, डिक्लाइन की स्टेज। डिक्लाइन की स्टेज ये उत्पाद के जीवन चक्र मॉडल की गिरती हुई अवस्था को दर्शाएगी। इस अवस्था में क्या होगा, अन्य विदेशी उत्पादक जो विकासशील देशों के उत्पादक हैं उनके परफॉर्मेंस में सुधार आएगा। वे न केवल अपने देश में उत्पादन बेचते हैं बल्कि अन्य देशों के उत्पादन भी निर्यात करने लगते हैं ये, क्योंकि क्या होगा, क्योंकि विदेशी उत्पादक विकासशील देश जितने भी हैं हमारे, उनके सस्ता श्रम है, वहाँ पे सस्ती उत्पादन लागत है और उससे वो कम भाव में, कम पैसे में, कम लागत में उसे बना लेंगे। इससे जिस देश ने मूलतः उस प्रोडक्ट को बनाया था उसके निर्यात पर उसका नकारात्मक यानी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। इस अवस्था के अंत तक जो मूल नवाचारी देश है, विकसित देश है, जिसने सबसे पहले ये प्रोडक्ट बनाया था, वो उसका निर्यात पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। समझ में आई बात? और इसकी जो अंतिम और पांचवी अवस्था है वो है विपरीत आयात अवस्था, fifth stage, reverse import stage.
अब देखिए किस तरह से समय का चक्र घूमता है। जिस डेवलप्ड कंट्री ने सबसे पहले जो अति विकसित होने का फ़ायदा उठाया, इनोवेशन किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया, पैसा लगाया, उसने प्रोडक्ट को बनाया और प्रोडक्ट को शुरू की तीन अवस्थाओं में खूब बेच करके लाभ कमाया। लेकिन जब ये प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइज हो गया, दूसरे देशों में बनना शुरू हो गया, विकसित देशों में बना, अल्प विकसित देशों में बना, विकासशील देशों में बना, और वहाँ से बन करके इसने क्या किया, वहाँ से बन करके क्योंकि ये कम प्रोडक्शन लागत में था तो दूसरे देश तो उसे खरीदेंगे ही। एक समय ऐसा आएगा क्योंकि विकसित देशों की प्रोडक्शन कॉस्ट उस समय बहुत ज़्यादा होनी शुरू हो जाएगी। ये रिवर्स इंपोर्ट स्टेज है। अब जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ या डेवलपिंग कंट्रीज़, इनसे उसे क्या करेंगे, इंपोर्ट करना शुरू कर देंगे। तो इसीलिए इस स्टेज को हम कहते हैं रिवर्स इंपोर्ट स्टेज। तो इस तरह से ये पांच दशाएं हैं जो ये दिखाती हैं, पांच अवस्थाएं हैं जो product life cycle theory of international marketing को दर्शाती हैं और इंटरनेशनल मार्केटिंग के जो उत्पाद के जीवन चक्र का सिद्धांत है उसे ये अपने आप में साबित करती हैं। तो आज इतना ही इस बारे में, आप पढ़िए और अपना ध्यान रखिएगा। अगले चैप्टर में हम इससे आगे की बात करेंगे। Thank you very much.